प्रावर प्ले प्लेर्स अपर और स्काइड डाईव के तहट सूरज ने किया ये पहला सिकार और सागर को किया मैट से बाहर और आपकी शायरी के बीच आयूश कुछ पहतरीन खेल दिखाया है और फिर से दिखाया है कि क्यूं वो साइट टू बीट है इस टॉर्णूमेंट में गुज्राज जाइंस ने बले टेबल टॉप की हो लेकिन पिछले मैच में गुज्राज जाइंस को मुमेंटम मिला था और योडिशा जगरनॉट्स फिर भी थोड़ी सी वीक टीम के साथ खेल रहे थे अपने आखरी दो मुकाबले टॉप अधे टेबल गया लेकिन टॉप फॉर्म वापिस आ गया है तीस अंक अब हो चुके है उनके 18 अंक गुज्राज जाइंस के 12 का फासला छे मिनट दस सेकिंड का खेल जो है वो और खेला जाना बाकी है इस बैच की यह दिया बात करते हैं तो लगबग एक मिनट का समय मैट के उपर विता चुके हैं आकशे और अबिनंदन पाटिल दोनों ही घिलाडी बहुत सारा तजर्बा अपने साथ मैट के उपर लेके आते एक्टिव जो टाइम है उनका वो बढ़तावा लगातार नजर आ रहा है पावर प्ले की सिच्वेशन है स्काइडाय लगाने की कोशिश है क्या वहाँ पर अरजुन शिकार बना पाएंगे दीनंग अपनी टीम के लिए ले जाएंगे आकशे भंगारे को अरजुन ने तीन को कि सलामी दियर का है जनाब हमारी टीम के लिए भी हमें और अंग कमाने हैं यहां उनको जैसे ही खो विलाचारों लिम हवा में ले रहा है और उसके बाद सेंटर लेन पे भी नहीं टकराएं निराश आकशे भंग रहे और होना भी चाहिए क्योंकि उनमें वो माद्दा है उनमें वो दमखम है और उनका इसा रुद्वा है अल्टमेट खोको में कि उन्हें इससे जादा देर रुकना चाहिए था क्योंकि अब हुआ यह है कि डेजिगनेटिड वजीर जो की अबले में लगातार क्रोस लेन का इस्तमाल करते वे आदित्य आगे जा रहे थे और यहीं आपको करना होता है क्योंकि एक बार जब आप अपने कंदे मोड देते हैं ना तो वहां से आपको वापस आने की अनुमत ही मिलती नहीं है 36 पे ओडिशा जगनर्स है 18 पे गुजराद जाइंट्स की टीम है और ये जुनोंने और जादा सुर्कियां बटोरी हैं लेकिन अपना डिफेंसिव काम अपनी डिफेंसिव जिम्मेदारी बखू भी नहीं निवा पाए थोड़े से अकेले भी रह गए वहां पे उस बैच म जब एक बार आप बेंचमार्ट सेट कर देते हैं तो उसके उपर आपको परफॉर्म करते वे नजर आना चाहिए यहां पर फोल्डाय लगाने की कोशिश है लेकिन वहां बच गए धीरज भावे और जो आप बात कर रहे थे ना अनंत कि यहां इस इनिंग में किस तरह से इ लिखाना होगा जिमेदारी बड़ती वे नजर आएगी हर खिलाडी पर उसका सबसे बड़ा खारण यह है कि यह वो टर्न है जहां आप मौके को भुनायना चाहते हैं जर्जी नमबर नौ एक बार फिर सूरज जो थे उन्होंने स्काइडाय लगाने की कोशिश की थी और फ फासला अब एक की संको का इन दोनों टीमों के बीच सुयाश और अनिकेट पोटे पे सब की निगाह हैं सुयाश भी डिसमिस हो गए इस्टा मलिक का डिसिजिजन की आउट है और रनिंग टस्ट दिया जाएगा रेफरी मिस्टर पाटन कुर द्वारा बचे सिर्प अगे एक्सपीरेंस और सीनियर कोचेज हैं अल्टिमेट कोको के संजीफ शर्मा उनके साथ अश्विनी कुमार शर्मा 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 शर्मास की लड़ाई या यूश्वारा अनंद मुझा ऐसा लग रहा है कि आपको इस समय अश्विनी शर्मा का चेहरा जो है वह महस्वा काल लग रहा होगा लेकिन खिलारियों को उनके अंदर काल लग रहा होगा गुस्से में थे से देखते हैं आउट हुए कैसे रिव्यू लिया है उडिशा जागनौस ने क्यूंकि यहां पर टच लगा है और अनिकेट पोटे का बाय हाथ मिस्चित रूप से जानता है कि वह और क्या उसके बाद पुट ने सेंट्रल लेन को क्रॉट है कि नॉट सक्सेस्पूल डिपेटर नॉट आउट का फैसला तीवी अंपायर भी तीरती ने अपना वक्त लगाया लेकिन वो वक्त गुज्रा जाइंस के काम आया आयूश आपी की शेहली में क्या बात है अनंत इसे कहते हैं किस्मत को इतना नहीं कोईस्ते किस्मत इतनी भी नहीं है मायोज उपर वाले ने थ्भड़ा सा दिमाग दिया है बस वो चला लेता है आयूश और आज उसके कोशिश एक बार पर करनी होगी कोशिश तो करनी होगी अनिकेट पोटे को भी यहां तो डॉज है जनाब इतनी आसानी से अनिकेट पोटे से आप पार कैसे पाएंगे और यदी पाज आएंगे तो अडिशा जगर्णर्स तुडिना कहलाएंगे पीटे को चुके है अनिकेट पोटे के लेसे जो है उनके शूस की खुली हुई है उसका खामियादा ना भुगतना परेंगे तरफ जाना पड़ेगा सुबशी शूंट्रा निटा ये 2 मिनिट 40 सेकिंड उम्मीद है संजी शर्मा ने कहा होगा कि यही है आपके पास अगर इस मैच का रुख बदलना है इसकी कहानी पलटनी है क्योंकि फिलाल उडीशा जगरनौट के पास नकेवल बढ़त है उनके पास एक ऐसा डिफेंस है जो की पहली और दूसरी इनिंग्स दोनों में ही उतना ही जागरूख रहता है और अटैकर्स को परिशान करके रखता है तो यहाँ पे जितना वक्त ये बैच बिता सकता है उतना बिताना चाहिए एक और ड्रीम रन की कोशिश करनी चाहिए संजीव शर्मा की टीम को इस बैच को वरना कहीं हाथ से ना निकल जाए बाजी टर्न चार की शुरात होने से पहले ही टार्गेट यहाँ दिया जाता है फासला जो है वो अभी भी तेईस अंका है कोशिश करनी होगी कि गुजराज जाइंस के खिलाडियों को और शिकार बनाया जाए ताकि टार्गेट भी बढ़ जाए इसका एडाय लगाने का प्रयाज जरूर किया था और उसमें सफलता भी मिलेगी अर्जुन को तीन और अंका इजाफा कर लेंगे गोविंद को करेंगे मैट से बाहर अभी विनायक और निलेश ये खिलाडी एक्टिव है एक मिनट 44 सेकंड मैट पे बिताने है अभी भी ध्रीम रन पूरा किया जा सकता है यह जो पासला है उसको कम कर सकती है लेकिन बेहतरीन तरीके से और अश्वनी कुमार शर्मा की सेलिब्रेशन अक्सर बताती है कि उन्होंने किस तरीके से आका उसकाइडाय को इस तरह से मोडे हवा में गये उनके पैर पूरा अपना रीच उन्होंने दिखाया और तीन अंक से खाता भी अपना और मजबूत कर चलिए यहां पर फिर से टच्क्लेम जरूर कर रहा है विनाश और भी दिया है अंपायर ने क्या रिव्यू मांगें यहां पर विनायक बिनायक की निगाएं तो जरूर थी वो थोड़े से आसन तुछ थे समय जरूर लिया उन्होंने लेकिन मांग नहीं की रिव्यू की पचास सेकिंड का समय और मैट के उपर बिता सकते हैं या निलेश पाटेल उनके पास मौखा है बैच यह तीसरा चल रहा है 28-20 का यह जो स्कोर है 28 अंकों का यह फासला यदि ड्रीम रन अपने टीम के लिए कंप्लीट कर जाते हैं तो 28 से उस फासले को कम कर देंगे 26 पे वो आ जाएगा और फिर टार्गेट जो गुजराज जाइंस के लिए रहेगा वो 27 का होगा लेकिन यह सब गणित तब काम बाद में निलेश अंतिम खिलाडी बचे थे उन्होंने भी मैट के उपर वो जो ड्रीम रन के लिए समय बिताना था वो पूरा नहीं कर पाए और यहीं कहानी रहे गुजराज जाइंस की खरीब तो आये लेकिन अपनी जिम्मिदारी का निर्वाब पूरी तरीके से नहीं क पूकाबला जो है गुजराज जाइंस ने जीता जरूर लेकिन यहां पर जीतना उनके लिए जादा एहम और यह डिफेंसिव वैच इनके लिए अभी सिर्फ बचना जरूरी क्योंगी ड्रीम रन नहीं कर सकते थे हूटर थोड़ा सा जल्दी बच गया शे सेकंड अभी भी बाकी दबाव जो है वो साफ नजर आता है और यह जो हूटर है कभी कभी ऐसे ही बच जाता है जब दबाव में हूटर बचाने के लिए यह सही समय है यह सही समय है